अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं zuhaib ramzan bhatti और आज हम फिर मीडिया के एक नए पहलू को लेकर, एक नई जहत को लेकर आपके सामने हैं। हम जैसे कि बात करते हैं कि मीडिया के डिफरेंट एस्पेक्ट्स को आपके सामने लेकर आएँ, वो जो पहलू छुपे हुए हैं वो आपके सामने लेकर आएँ। दो तरह के लोग दोस्तों इस दुनिया में होते हैं, एक वो जो मेहनत से भागते हैं, मेहनत से जी चुराते हैं और हड हरामी की ज़िंदगी गुजार देते हैं, और दूसरे वो लोग जो मेहनत को अपना शुआर बनाते हैं, मेहनत को अपना ओढ़ना बिछोना बनाते हैं, मेहनत करते हैं, लगन के साथ काम करते हैं और आगे बढ़ते हैं। आज हमारा केस थोड़ा सा डिफरेंट है। हम एक मेहनती शख्स की बात तो करेंगे, लेकिन उसकी रुकावटों की भी बात करेंगे कि कैसे उस शख्स ने रुकावटों को अबूर करते हुए मेहनत को अपना शुआर बनाया है और टेक्निकली टेक्निकल एक्सपर्ट बनकर अपना मुकाम एक बनाया है। qaisar butt साहब हमारे साथ हैं, क्या हाल चाल है आपके?
जी शुक्रिया, वालेकुम अस्सलाम। ठीक ठाक जनाब, खैरियत।
अच्छा, बट साहब जो है ना वो एनिमेटर हैं। जो लोग मीडिया में एनिमेशंस को नहीं समझते, ग्राफिक्स को नहीं समझते, उनको बता दें कि जब आप टीवी पर कुछ भी एक फिल्म, ड्रामा या शूट देख रहे होते हैं, कमर्शियल देख रहे होते हैं, तो उसमें जो विजुअल इफ़ेक्ट्स होते हैं या जो थ्री डी में जो चीज़ें रियलिटी में नहीं होती उनको क्रिएट करने को हम कहते हैं three D animation, character building या ग्राफिक्स कहते हैं। तो बट साहब वो करते हैं, लेकिन बट साहब एक पूरी स्टोरी है हमारे सामने एक motivation की उन लोगों के लिए जो लोग मेहनत से जी चुराते हैं। बट साहब कहना तो नहीं चाहिए ऐसे शख्स के लिए, बट साहब एक हाथ से जो है ना वो mazoor हैं, लेकिन वो हाथ कभी आड़े नहीं आया इनकी लगन और इनकी मेहनत के। बट साहब सबसे पहले तो ये बताएं कि ये एक्सीडेंट कैसे हुआ, ये कैसे सानहा ये हुआ?
ये आ,
थोड़ा सा ऊंची बोलिए माइक में।
ये ऐसे है कि ये वाक़या नाइनटीन एटी एट का है और शरारती उम्र और लड़कपन, बचपन।
हम्म हम्म हम्म
तो मैं स्कूल से वापस आया था तो पतंगबाजी का सीज़न था। तो उस वक़्त में आपको पता है कि बसंत के दिन थे, बड़े अरूज पे होते थे, ना कोई रुकावट, कोई मसला नहीं होता था, इतने हादसात भी नहीं होते थे। तो बहरहाल मैं हादसा बना। इस तरह के आ, हम लोग, जब मैं स्कूल से वापस आया तो अपने बहन भाइयों से बिछड़ के, तो मैं अपनी कारस्तानियों के मंज़र आम पे लाने के लिए लोगों के सामने वो जो मैंने डोरें वगैरह लगाई हुई थी छत के ऊपर, <clears throat> तो वो मैं लेने के लिए ऊपर छत पे गया।
हम्म
तो इधर उधर देखा तो लोग ऊपर पतंगबाजी के शौक़ में मशगूल थे।
हम्म
तो एक पतंग जो थी वो अलेवन थाउजेंड के वी ये महल्लों से गुज़रती हैं, पहले मैं ये ज़िक्र कर दूँ। तो उस वक़्त उसके ऊपर गली मोहल्ले में से गुज़रते हुए कोई उसकी कॉशन नहीं थे, कोई ऊपर पाइप वगैरह नहीं था, कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जिससे बंदा बच सके। वो ऐसी था जैसे कपड़े सुखा के उसके ऊपर डाल लो। तो <clears throat> वो मैंने देखा कि उसके अंदर, अब मैं बचपन था मेरा, मुझे कोई समझ नहीं आई। बहरहाल कुछ वाक़यात होने होते हैं रोनुमा। तो वेल वो पतंग को पकड़ने के लिए मेरे पास एक ही ऑप्शन थी, जितना मुझे याद है कि मैं एक लोहे का राड था वहाँ पे पड़ा हुआ। उस दौर में एंटीना वगैरह होते थे, एरियल वगैरह होते थे, टीवी को चलाने के लिए, घुमाने के लिए, जी घूम गया जी घूम गया चलें जी, वो था दौर अट्ठासी का।
हम्म
तो ज़ाहिर है फिर आ, मैंने वो देखा, वो पड़ा हुआ था वहाँ पे लोहे का रॉड, तो मैंने उसको यूज़ किया। मैंने फिर उसको छत से आगे किया, उसके बाद मुझे याद नहीं, प्लैंक।
हम्म
तो वो मुझे एक करंट लगी थी उससे ग्यारह हज़ार वोल्टेज की, तो उसने मेरी ज़िंदगी बदल दी।
ओ
आ, उससे ये हुआ कि हादसे को चलाते हुए तो वक्त गुज़रता गया इसी हादसे के साथ। तो आप एक एक आ, मछली को पानी से निकाल के तो खुश्की पे लाएंगे तो वो भी तड़फेगी, अपना आप दिखाएगी।
हम्म
तो इस तरह एक इंसान बिल्कुल नॉर्मल पैदा हो और अचानक ये हादसा रोनुमा हो जाए, और वो भी बचपन में, मतलब जहाँ जिस जिसमें आपने कोई ना कोई सोचना होता है।
कोई चीज़ छिन जाए ऐसे।
सो मैं पायलट बनना चाहता था, मेरी सोच थी मैं पायलट बनूँ, और इस ख्वाब को मैंने कंप्लीट भी किया।
हम्म
वो मैं बाद में आपको बताऊँगा कैसे, लेकिन वो मुझे शौक़ था पायलट बनने का। मुझे वो पूछता था जी क्या करना है, पायलट बनना है जी, सो it's okay. तो जब ये हादसा हुआ तो उसके बाद तकरीबन छः महीने इस मसले के साथ मैं लड़ा हूँ। उसके बाद मेरा फाइनली जो है डिसाइड हुआ था कि आप you have to live with one arm.
हम्म
तो डॉक्टर्स ने फिर मुझे ये चीज़ बताई और मुझे मेरे घर वालों ने एक साल के बाद बताई। यानी कि ये ऐसे हुआ कि मैं लाडला था और मुझे बार बार पूछने पे यही बताया जाता था कुछ नहीं, ये पट्टी है खुल जाएगी, ठीक हो जाएगा, मुझे क्या पता।
हम्म।
तो जब मुझे पता चला उस वक़्त मैं किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं था, इंटरेस्टिंग कोई चीज़ लगती नहीं थी कि आ, मैं बाहर निकलूँ या कहीं जाऊँ। तो वो नफ्सियाती अटैक शुरू हो गए और जिसमें पुशिंग भी थी कि आप बाहर निकलें, आए जाएं। मतलब ये एक वाक़या ऐसा हुआ मेरी ज़िंदगी में जिसने
उस एज में लोग भी बड़ी बातें बना रहे होते हैं, कर रहे होते हैं, बच्चे बाहर निकलते हैं, बातें कर रहे होते हैं कि अब क्या होगा, कैसे होगा।
मोस्टली जब आप अपने स्कूल में वापस जाते हैं ना, एक साल दो साल छुट्टियां गुजारने के बाद आपको वो प्रमोट भी कर देते हैं। आप वो चीज़ कैच नहीं कर सकते हमारी इस एनवायरनमेंट में, जिसमें कोई किसी पे उंगली उठाता है या कोई किसी को लिबास से पहचानता है, कोई किसी को टाइम से पहचानता है, तो कोई किसी को किसी की माजूरी से पहचानता है। तो इस तरह के माशरे में आप ये ना उम्मीद रखें कि आपको अच्छा मिलेगा। और ये हमने क्रिएट किया माशरा, ये किसी पॉलिटिकल इशू की ज़रूरत नहीं है, ये हम खुद ही क्रिएट करते हैं। तो मैं जब
ज़रा दिखाइएगा ना हमारे दोस्तों को कि ये किस तरह से ये ये बिल्कुल एक हाथ जो है इनका, इससे ये एक लेफ़्ट साइड का हाथ है। इंसान अपने राइट हैंड से ज़्यादा काम कर रहा होता है, लेकिन बट साहब का ये लेफ़्ट हैंड है और राइट हैंड से ये कुछ भी नहीं कर सकते, लेकिन उसके बावजूद बाइक चलाते हैं, बाइक पे सफ़र करते हैं, घर के काम सर अंजाम देते हैं और एनिमेटर हैं। हम वो स्क्रीन पर आपको वो शॉर्ट्स भी दिखाएंगे कि ये एनिमेशंस भी करते हैं, कंप्यूटर पे काम करते हैं। एक हाथ से ये सब कुछ कैसे?
सर ये आ, समझ लें कि ये गॉड गिफ्टेड चीज़ें होती हैं, शायद इसीलिए मेरा हाथ होना था, या और बड़े ऐसे वाक़यात हैं जो मैं जोड़ता रहता हूँ आज तक कि इसमें बेहतरी है। मैं नहीं कहता कि इसमें डिसअपॉइंटिंग है, मेरी कोई चीज़ छिन गई, मैं ये नहीं कहता छिन गई, मैं ये कहता हूँ कि वो चीज़ जो है वो किसी आ, वो आ, अल्लाह पाक ने कहीं और उसको यूज़ करना है या कोई ऐसा सिस्टम है। तो मैं मैं समझता हूँ इसको शॉर्ट इस तरह करता हूँ कि मैं मेरे लिए बेहतर है, मेरे लिए चीज़ बेहतर है। आ, मैं इससे कई ऐसे काम कर सकता हूँ, कई ऐसी बुराइयों से बच जाता हूँ, कई ऐसे मामलात में नहीं पड़ता जो कि आपको डिस्टर्ब करती हैं आपकी लाइफ को। तो मेरा ख्याल है जिस माहौल से मैं गुज़रा हूँ उस माहौल में कंप्यूटर का तो कॉन्सेप्ट ही नहीं है हमारे ख़ानदान में। तो ये भी एक ऐसे ही है, एक्सीडेंट है कि आपने इसको यूज़ किया कंप्यूटर के साथ। एनिमेशन फील्ड जो है वो आ, मतलब पर्सन दोबारा पूछें क्योंकि मैं ट्रैक से उतर गया हूँ।
हाँ, वो एनिमेशन का मैं पूछ रहा था कि ये तो आप एनिमेशन की बात करेंगे तो बड़ा बारीकी का काम है, स्केचिंग करना, एक जैसे वो सुई धागे वाला काम परोना और करना, तो इतना बारीकी का काम एक हाथ से।
जी ऐसे ही है। आ, ये वैसे तो कंप्यूटर को देखा जाए तो दोनों हाथों से ही ऑपरेट किया है, वो उन्होंने तो कहा ही नहीं है कि ये फॉर वन आर्म पर्सन या डिसेबल पर्सन, तो ना कोई ऐसी ऑप्शन है इसमें। <clears throat> सम ऑप्शंस तो ऐसी भी हैं, आपने control plus T, control plus shift, तो बड़ा फ़र्क होता है कीज़ को प्रेस करने में भी, तो वो मुझे करना पड़ता है, एक प्रैक्टिस हो गई है। एनिमेशन बड़ा सेंसिटिव काम है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर आपका दिमाग ठीक है ना तो आप कोई भी कंप्यूटर या कोई भी दुनिया का मैदान सर कर सकते हैं।
जिसमें कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है कि आपका लेफ़्ट या राइट हैंड या राइट या लेफ़्ट होना चाहिए या लेफ़्ट या राइट लेग का कोई मसला होना चाहिए, आपका दिमाग ठीक होना चाहिए।
बिल्कुल सही कहा कि डिसेबिलिटी तो वैसे भी यहाँ पर नहीं होती, डिसेबिलिटी तो यहाँ पर होती है। अगर आप यहाँ से डिसेबल नहीं है और आपने सोच लिया है कि ये डिसेबिलिटी है ही नहीं है, तो फिर दुनिया की कौन सी ताकत है जो आपको कुछ भी करने से रोक सके।
जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा, डिसेबिलिटी माइंड से ही होती है। और मैंने माशरे की बात भी पहले की है कि माशरा ही आपको पहचान देता है किस तरह करना है। तो मैं स्कूल का एक वाक़या सुना रहा था आपको। जब मैं वापस स्कूल में गया तो वहाँ पे भी कुछ हादसा रूनुमा है, जिसमें मैं क्रिकेट अच्छी खेलता था, उस टीम में भी था, फ्रिस्बी अच्छी खेलता था, उस टीम में भी था। तो मुझे फिर प्लेयर से तमाशाई बनना पड़ा, पीछे खड़ा होकर देखना पड़ा। तो एक से दो दफ़ा देखा, फिर वो इन्वायरमेंटल एरर था और उसने भी मुझे एक काफ़ी हद तक पुश किया, अपने काम से, स्टडी से दूर कर दिया काफ़ी हद तक। तो उसके बाद फिर ये कलरफुल लाइफ मेरा हिस्सा बन गई, जिसको आप एनिमेशन कह लें। एनिमेटर अच्छा तभी होता है जब एक अच्छा ग्राफिक डिज़ाइनर होता है, और अच्छा ग्राफिक डिज़ाइनर वही होता है जिसका ब्रेन कलरफुल हो। तो मेरा ख्याल है मेरे अल्लाह ने मुझे एक सही ऑप्शन दी थी और मैंने इसको भरपूर ज़िंदगी में एंजॉय किया और मैं कर रहा हूँ।
नहीं, वैसे तो आपकी आ, सोच से लगता है कि आप इस फील्ड में ना भी आते तो जिस फील्ड में भी जाते तो आपने तो इसको वो नहीं बनाना था, ये मतलब इसको आड़ नहीं लेना था, आपने सामने नहीं आना था। तो अब तो माशाल्लाह आपकी फैमिली है, शादीशुदा हैं, बच्चे हैं, तो एक पूरा एक सर्कल चलाना होता है, एक फैमिली को अपने रन करना होता है, तो कभी मुश्किल नहीं आई फिर?
जी आ, मुश्किल तो नहीं आई, शुक्र अल्लाह का कि मैं नॉर्मल पर्सन कहूँ या क्या कहूँ, नॉर्मल पर्सन से आ, मैं अपने आप को नॉर्मल तो नहीं कहूँगा, एक इंसान जो बिल्कुल मुकम्मल है फ़िज़िकली, उस उससे काफ़ी बेहतर हूँ मैं। मैं अच्छी लाइफ गुजारता हूँ, मुझे सपोर्टिव वाइफ मिल गई और प्यारे प्यारे किड्स मिल गए, तो यही अल्लाह का शुक्र है। और मुझे क्या चाहिए असल में, जॉब होती है, घर बार होता है, और इसके अलावा मुझे क्या चाहिए? मैं क्यों ब्लेम करूँ कि मैं डिसेबल हूँ? I am not. तो मैं समझता हूँ ये दिमागी एरर होते हैं लोगों के जो पहचान बना देते हैं, तो वो माशरे से मेरे जैसे लोग पुश होते हैं। मैं शायद इस फील्ड में ना आता, शायद मैं अंधेरों में ही रहता।
ये ज़रूर बताएं कि अगर उधर हिम्मत हार बैठते बचपन में, लोगों की बातें सुन के, मोहल्ले वालों की, बच्चों की, स्कूल मेट्स की बातें सुन के, क्लास फेलोज़ की बातें सुन के, तो फिर तो आप बहुत पीछे रह जाते। और ऐसी बहुत सारी मिसालें हमारे सामने हैं, आपने बहुत सारी मिसालें देखी होंगी कि कोई ऐसा पर्सन जो ज़िंदगी के दौड़ में कहीं पर उसको कोई धचका या धक्का लगता है तो वो कहीं पीछे ठोकर खा के पीछे रह जाता है, तो फिर उसको धक्का देने वाले बहुत होते हैं, उसको आगे पुश करने वाले जो होते हैं ना वो कम होते हैं। तो फिर अगर ऐसा होता या कभी सोचा कि अगर वो दौर उससे निकल के आपने नई ज़िंदगी की शुरुआत की?
मैं ये समझता हूँ कि अगर मैं आ, उस वक्त वो स्पार्क मेरे मेरे में ना आता कि मुझे निकलना चाहिए या मेरे लिए कोई मसला। अब बिलीव करें, एक बच्चा जिसको आ, अभी चिंटू मिंटू कहा जाता है और वो बड़ा होके पायलट बनने की सोच रहा है और अनहोनी हो जाए, और तो लोग, मेरे वालिदैन ने मुझे काफ़ी मोटिवेट किया है और बहन भाइयों ने भी किया है, लेकिन मैं इस समाज से, इस माशरे से ज़रूर शिकायत करूँगा कि मुझे इन्होंने सपोर्ट नहीं की, मतलब इस लेवल हौसला अफजाई नहीं करते। तो जिसमें यह था कि अगर आप बाहर निकले हैं तो आपको ऐसी निगाह से देखा जाता है कि ये मुकम्मल नहीं, या अगर मैंने कील और हथौड़ी से कील को ठोंकना है तो मुझे कहा जाता है कि ये इसके लिए काम नहीं है।
हम्म हम्म
तो जैसे किसी चीज़ को गिरा लगानी है तो कहा जाता है ये इसके लिए काम नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि दुनिया का हर काम आ, मैं कर सकता हूँ, मुझे कोई मसला नहीं है। मैं अंधेरों में रहता अगर मैं स्पार्क अपने पास ना रखता दिमाग में, ये अल्लाह की देन होती है। मुझे पुश किया गया, मुझे स्कूल से पुश किया गया, जिसमें एक प्रॉब्लम ज़रूर मेरे साथ हुई है, मेरा स्टडी लेवल बहुत वीक हो गया था। ज़ाहिर है आप इतना कुछ कैसे हैंडल करेंगे, हिम्मत तो अल्लाह दे देते हैं, बाकी सपोर्ट दूसरों से मिलती है, दोस्तों से मिलती है। तो मैं अपने दोस्तों से भी पीछे हो गया स्टार्टिंग में, तो स्टडी से भी पीछे हो गया। तो वो मेरे लिए जो दो साल गुजरे थे वो ख़तरनाक गुजरे थे। उसके बाद जब मैं बाहर निकला तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फिर अपनी लाइफ को देखा कि इसको कैसे लेके चलना है, और अल्हम्दुलिल्लाह फिर ग्रेजुएशन तक की।
अच्छा, वो लम्हा शेयर करें, वो स्पार्क वाला लम्हा, क्योंकि इससे motivation मिलेगी हमारे दोस्तों को, देखने वालों को, कि कैसे वो कौन सा लम्हा था, वो कौन सी सोच थी कि जब आपने कहा कि नहीं अब मुझे इसी के साथ जीना है और मैंने कुछ करके दिखाना है। वो फिर हम ना वो आपसे वो भी स्टोरी पूछेंगे, वो पायलट वाली जो थी, कैसे पूरा किया आप उस ख्वाब को।
ऑफ कोर्स मैं फर्स्ट टाइम जब मुझे रियलाइज़ हुआ कि मैं कंप्लीट नहीं हूँ, तो वो ऐसे था कि मैं बाहर खेलने के लिए निकला था। एटी नाइन का एंड हो रहा था, कुछ लम्हे भूलते नहीं हैं, कुछ यादें रहती हैं। तो मैं गुजरा था तो मैं अपनी टी शर्ट पहन के बाहर निकला था।
तो टी शर्ट भी एक फिनोमिना मैं आपको बताऊंगा कि मैं अभी तक क्यों पहन के बैठा हूँ। <clears throat> तो वो ऐसे है कि वो जब मैं बाहर निकला तो आ, मैंने देखा कि एक बुज़ुर्ग मुझे देख रहे हैं और उन्होंने बड़ी ना वो उस नज़र से देखा कि ओ हो, वो जो उनकी ओ हो थी ना वो मुझे लेके बैठ गई। मैं उसी कदम वापस, फिर मैं उस दिन से फिर घर से निकला नहीं तकरीबन दो साल। मुझे जो याद है, हो सकता है इससे ज़्यादा अरसा हो गया, हो सकता है इससे कम हो, लेकिन मुझे जो याद है दो साल का अरसा हो हुआ था, मैं एक कमरे तक महदूद था। मतलब आप कॉन्सेप्ट, आप अपने दिमाग में एक बात रखें कि आपका बच्चा दस साल का, ग्यारह साल का एक बंद कमरे में बैठा हुआ है, तो आप क्या मतलब उसके लिए क्या कर सकते हैं? तो अगर आप उसको हाथ ला के दे सकते हैं तो वो आप कर नहीं सकते। तो पेरेंट्स फिर इसी तरह सपोर्ट करते हैं। तो इस लम्हे से निकलने के लिए एक दोस्त था, उन्होंने मुझे मोटिवेट किया, उन्होंने मुझे काफ़ी सपोर्ट की। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम टी शर्ट जो है ना ये मत पहनो, तुम फुल आर्म शर्ट को यूज़ करो और हाँ पैंट शर्ट पहना करो। मैंने कहा ठीक है जी, पैंट शर्ट पहन लेते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता वो मुझे साथ लेके जाते थे और मैं चलता था। ये मैं मैं बता रहा हूँ आपको कितना मुश्किल है इस माशरे में चलना। वैसे घर में ठीक चल चलता था, वो मेरा अपना था सिस्टम। तो वो जिस तरफ को वो चलते थे मुझे उस तरफ को कर देते थे जिधर मेरा बाजू नहीं है, मुझे उस तरफ करते थे कि पता नहीं चलता था। वो उन्होंने मुझे बड़ी सपोर्ट की, उन्होंने कहा चलो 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 चलो। तो वो काफ़ी हो गया। एक ऐसी एज में मुझे एक अच्छा सपोर्टिव साथी मिल गया। तो उन्होंने भी थोड़ा अरसा मेरे साथ अच्छा बस गुजार, चले गए, बाहर चले गए। तो आज भी वो बाहर ही हैं। तो उन्होंने मुझे चलना सिखा दिया। तो उसके बाद फिर प्राइवेट taleem का सिलसिला शुरू हो गया। taleem में भी बड़े मसाइल आए थे। तो बहरहाल ऐसे ही सिस्टम था जिस पे निकलना मैं समझता था ज़रूरी था, वरना मैं अंधेरों में रहता या शायद मुझे खौफ आता है कि मैं आ, किसी पागल खाने में होता शायद, या मैं उस मामलात से ना लड़ पाता और मैं घर ही रहता और मैं नफ्सियाती मरीज़ हो जाता। ये ज़रूरी बात मैं बताऊंगा कि आपको कोई भी मसला मसाइल है, आप उसका हल अपने अंदर में तलाश करें। और दुनिया बहुत हसीन है, खूबसूरत है, बाहर निकल के देखें। तो मैंने जब देखा तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे दुनिया नज़र भी आई और खूबसूरत है अल्हम्दुलिल्लाह।
तो ये जो पायलट बनने वाली स्टोरी थी कि पायलट फिर कैसे, ये ख्वाहिश कैसे पूरी की?
मेरे वालिद साहब पैंसठ के सिपाही हैं <laughs> तो उन्होंने हमें बड़ी बातें सुनाई हुई थी। तो ये सिलसिले थे उनके। तो उन्होंने कहा था यार तुम ना अपना अपना ज़हन बना लो क्या करना है। तो बचपन में ही माँ माँ ने या खालाओं ने या जिन्होंने कहना है कि ये पायलट बनेगा, मुझे तो नहीं ना इल्हाम होना था, ये तो बात थी मेरे वालिदैन की, उन्होंने कहा था पायलट बनना है, तो <coughs> सॉरी पायलट बनना है। तो उसमें मेरा ज़हन भी बन गया। मुझे खिलौने भी वही मिल रहे हैं, जहाज़ मिल रहे हैं जनाब, बाहर से आके वो वालिद साहब लेके आ रहे हैं, वो दे रहे हैं। तो इसमें मुझे वो उधर से motivation मिली और मैं कंप्लीट एक अपने आप को पायलट का कप्तान समझना शुरू हो गया था। तो मैं ये समझता था कि मुकम्मल पायलट समझना शुरू हो गया था अपने आप को। और जो मेरे लिबास थे उस वक़्त के, उनमें प्लेन नहीं होता था, मैं नहीं पहनता था। तो वो बात मेरे ज़हन में बहुत असर हुई। जब मेरे साथ ये हादसा हुआ तो मैंने ख़ुद ये बात अपनी वालदा से की थी, अल्लाह जन्नत नसीब करे उनको। मैंने कहा था कि आ, मैं पायलट नहीं बन सकता। तो उन्होंने पंजाबी में एक बात कही थी, मुझे साल लगा के, खसमां नूं खाया सी पायलट नहीं बनना। मेरा खिलौना मुझसे छीन गया था, अगर आप समझे तो, बचपन में। तो अब उसके बाद मैंने अपने शौक़ को किस तरह पूरा किया, ज़हन में वो बात तो थी कि बनना है, राशिद मिनास बनना है, तो एक लगाव आर्मी से आज भी है, पुरानी बातें हैं ये। तो मैंने उस शौक़ किस तरह पूरा किया। फिर जब मैंने कंप्यूटर को ज्वाइन किया तो सर्च करते करते मुझे मिग ट्वेंटी नाइन गेम मिल गई, और ऑफलाइन थी उस दौर में, नाइन्टीज़ में, तो बड़ा मज़ा आता था उसको खेलने में। मैंने जो उसमें महारत हासिल की थी वो ये थी कि एनिमीज़ को टारगेट करना और उनकी प्लेस पे जाना और एग्जैक्ट वेट लेके जाना, उसका मिज़ल को किस तरह उसमें रखना, लॉन्च करना, मतलब एक सिमुलेटर था जो मैंने किया, अपना शौक़ पूरा किया। तो इस तरह मैं कर कर के अपने शौक़ पूरे कर करके तो मैंने कहा ठीक है जी अब मैं पायलट हूँ। मतलब मैं मैं फ़ौरन भी गया, वहाँ पे भी वर्चुअल रियलिटी पे प्लेन उड़ाया, तो मुझे मेरे शौक़ पूरे हो गए, लेकिन कौम और मुल्क के लिए वो सर्फ नहीं हो सके बस वक्त।
नहीं, जो हर मुल्क का सिपाही वही होता है जो हर महाज पर डटा हो। मेरा अपना महाज है, मैं अपने तरीके से, आप अपने तरीके से, फ़ौजी सिपाही अपने तरीके से, पुलिस वाला अपने तरीके से कर रहा होता है। तो ज़ाहिर है कि हर एक फील्ड में अपना एक अपना एक लोहा मनवाना होता है। आप अपनी फील्ड में एक कामयाब सिपाही हैं और अच्छे तरीके से कर रहे हैं। अब मैं आता हूँ अपनी उस बात की तरफ जो हमारा था कि मीडिया से रिलेटेड, क्योंकि एनिमेशंस करते हैं, ग्राफिक्स को देखते हैं, संभालते हैं। तो दो हाथों वाले जो लोग हैं, आप तो माशाल्लाह, मैं तो आपको ये नहीं कहूँगा आपकी बातें सुन करके एक हाथ है तो तो जो दो हाथों वाले हैं जो इस फील्ड में आना चाहते हैं उनके लिए कितनी मुश्किल ये फील्ड है और कितना अरसा लगता है एक प्रॉपर एनिमेटर बनने के लिए?
जी, आ, बात तो ये है कि ये ये चीज़ भी शौक़ पे डिपेंड करती है। जैसे इसका कोई प्रॉपर कोर्स तो नहीं है, प्रॉपर इसकी बुक्स नहीं है कि ये पढ़ें और आप का बैचलर इसमें हो जाएगा <clears throat> या आपने पी एच डी करनी है इसमें, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है इसमें। हाँ, जहाँ पे जॉब सबमिट करनी है वो ज़रूर आपको पूछेंगे कि आपने कितनी स्टडी की, आप बताएंगे मैंने बैचलर साइंस किया है, मास्टर इन कंप्यूटर साइंस किया है, तो उसके लिहाज से आपको जॉब नहीं मिलेगी। मास्टर इन एनिमेशन में जॉब आपको करनी होती है तो उसके हिसाब से यहाँ पे कोई सिस्टम नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि
ना, जो कोर्सेज हैं वो भी सिर्फ आपको टूल्स का यूज़ सिखा देते हैं, लेकिन उन टूल्स के साथ खेलते हुए आपका हाथ और आपकी महारत जो है वो तो आपको तजर्बे से आनी है।
तो उसमें आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, उसमें ये है कि प्रॉपर अगर आप देखें तो माउस और कीबोर्ड दो अलग अलग चीज़ें हैं और दोनों अलग अलग हाथों के लिए बनी हैं। ये नहीं है कि माउस भी उसके ऊपर बना हुआ हो तो लैपटॉप में होता है, लेकिन आपने ये काम ऐसा है कि जो करते हैं उनको पता है, जो करना चाहते हैं उनको पता है कि ये कितना सेंसिटिव काम है हमारा, हम ज़्यादा लाइट बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो बड़ा सेंसिटिव काम, तो दोनों अलग अलग हाथों से यूज़ करना है, तो उन दोनों को अलग अलग हाथों से यूज़ करना है। और आ, आ, मतलब कहने का मकसद यह है कि ये आ, मुश्किल भी है और आसान भी है। मेरे लिए ये आसान इस तरह है कि मैंने इसी को अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया है, इसी को करना है बस। जो आ, मीडिया के लोग, जो एनिमेटर या डिज़ाइनर जो इस फील्ड में हैं, आ, मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ तकरीबन मीडिया इंडस्ट्री के लोगों को और प्रोडक्शन हाउसेस को कि हम जैसे लोग बहुत ऐसे हैं जो स्किल्ड हैं, एजुकेटेड नहीं हैं, तो वो अपने आप को छुपा के रखते हैं। आप हिस्ट्री बदल सकते हैं, आप एक डोंकी किंग नहीं, आप करोड़ हो डोंकी किंग्स और इस तरह की कई एनिमेटेड मूवीज़ बना सकते हैं, स्पेशल इफेक्ट्स बना सकते हैं। आपके डोर स्टेप पे डेली दस से बीस लोग आके नॉक कर सकते हैं, टैलेंटेड, स्किल्ड, नॉन एजुकेटेड, पढ़े लिखे नहीं होंगे। उनको चांस दें, अपने लिए सीवी में या पोस्ट करने में छोड़ दें कि बैचलर हो या वो कुछ हो, सिर्फ इतना लिख दें कि एनिमेटर हो, डिज़ाइनर हो। उसका स्टडी लेवल मत नापें, उसको मत पैमाइश करें उसकी।
तो मेरे ख्याल से बड़े ऐसे लोग जो हैं वो बाहर निकल के आपको अपनी शक्ल दिखा सकते हैं कि वो मुझसे भी ज़्यादा हैं या उससे भी ज़्यादा हैं या उससे भी ज़्यादा हैं, और वो छुप के क्यों बैठते हैं। ये मैं उसी डिसेबिलिटी की ही बात कर रहा हूँ <clears throat> जो माशरे की डिसेबिलिटी की बात कर रहा हूँ कि आप अपने हिसाब को देख के चलें कि यहाँ पे कुछ लोग ऐसे भी हैं।
taleem खुद बज़ात खुद एक डिसेबिलिटी है।
जी,
अब जिसके पास एजुकेशन नहीं है वो भी डिसेबल है, और उसको अगर वो taleem हासिल नहीं कर सका, वैसे तो ज़िंदगी के किसी भी हिस्से में taleem हासिल की जा सकती, तो उस डिसेबिलिटी के साथ भी गुजारा करना जो है ना महारत है पूरी।
ऑफ कोर्स। जी बिल्कुल आपने ठीक कहा। आ, आ, यही मेरा कहने का मकसद था कि आ, हम अगर इस चीज़ को देखने बैठ जाएंगे ना कि <clears throat> देखिए मैं स्किल की बात कर रहा हूँ, taleem भी एक स्किल है, ये भी एक स्किल है। तो जब आप किसी की सीवी को पोस्ट करते हैं, या मैं एज ए डिज़ाइनर या एनिमेटर या क्रिएटिव मैं कोई चीज़ अब सीवी पोस्ट करता हूँ तो मैं अपनी taleem को उतना ही लिखता हूँ जितना मुझे आता है, और ये फेस फोकस कर देता हूँ उसके ऊपर कि यार मैंने जब उन्होंने मुझे पूछना तो मैं ये उनको कह दूँगा यार इतनी taleem में आप एनिमेटर मांग रहे हैं और एनिमेटर का कोई पीएचडी से ताल्लुक़ नहीं है, वो तो सेंस ऑफ ह्यूमर है, वो तो एक स्किल है जो आपके अंदर है, एक आर्टिस्ट है, तो आप एक आर्टिस्ट को पहचानें। तो एक बंदा अगर डॉक्टर है और वो स्टेज पे एक्टिंग कर रहा है तो वो उसने पढ़ा तो नहीं ना, तो मतलब ये चीज़ देखने वाली है। तो इस तरह काफ़ी लोग हैं जो चांस के बगैर, जो सितारे मदम पड़ गए हुए हैं, उनको टाइम मिले ऊपर आने का। स्टडी वो लोग देखें, ये आपकी अपनी विल है कि आपने आ, आप अगर किसी साफ़ सुथरे बंदे के साथ बैठे हैं तो आप अपनी गंदी हालत को छोड़ के, मैं गंदी हालत ही कहूँगा taleem के बगैर, <clears throat> मेरा ये कतन मकसद नहीं है, taleem के बगैर गंदी हालत है। तो जो ही आप किसी साफ़ सुथरे taleem याफ्ता बंदे के साथ बैठेंगे, एक दिन बैठेंगे, दूसरे दिन बैठेंगे, तीसरे दिन आप उसको फॉलो करेंगे या किताबें खोल लेंगे। तो यही बात आती है माशरा, उसने आपको ठीक करना है, आपने नहीं होना। आपके साथ कोई मिसहैप होता है जिससे आप taleem से पीछे रह जाते हैं। कोई बंदा शौक़ से नहीं करता, कोई वालिदैन शौक़ से नहीं कहता मेरा बेटा डेंटर बने, पेंटर बने, ये काम करे वो करे। taleem याफ्ता तो अपनी बाइक और अपनी अपनी सवारियाँ लेके उन तक जाते हैं या टूटी जूतियाँ लेके उन तक जाते हैं, इनको जोड़ दो यार, वो मकैनिक ही एक होता है। तो मेरे ख्याल से तो वो लोग भी स्किल्ड भी इस माशरे का हिस्सा हैं। तो मैं ये कहता हूँ कि ये मेरा एक मैसेज है कि वो खौफ ख़त्म कर दें, सिर्फ कहें कि हमें बंदा चाहिए, ये ना हो, ये ना हो, ये ना हो, ये ना हो। हाँ, उसका एक्सपीरियंस पूछ लें, उसका काम पूछ लें, काम कैसा है, और एनिमेटर हो, ताकि कई लोग जो पीछे रह गए हैं जिनको मैं जानता हूँ, वो जॉब अप्लाई करना चाहते हैं टीवी चैनल्स पे, प्रोडक्शन हाउसेस पे, वो ये सीवी खुश होके आएँ कि यार चलो taleem का नहीं पूछ रहे, ये स्किल का पूछ रहे हैं, तो वो पाकिस्तान का हिस्सा हैं, वो भी आके फिर अपना नाम रोशन करें और आके चलेंगे इंशाअल्लाह। जो बंदे इस फील्ड में आना चाहते हैं उनके लिए यही है कि मतलब आ, डिज़ाइनर जो होते हैं, इसके लिए मैं यही कहूँगा कि आपके ज़हन के अंदर एक आर्टिस्ट होना चाहिए और जो आपकी जितनी भी सलाहियतें हैं कलर्स में, वो उभार के आप सामने ला सकते हैं। और ये है कि आप उसको कलर्स को लाइफ दे सकते हैं, आप एक करेक्टर को लाइफ दे सकते हैं इसमें, और आप प्रॉपर कोई ना कोई ऐसी चीज़ बना सकते हैं जो कि बट साहब मैंने नहीं पता इस सवाल का मैं की जवाब दें ਤੁਹਾਨੂੰ।
अच्छा, ये जो क्रिएटिव लोग होते हैं वो ऐसे ही होते हैं कि जो स्किल्स होते हैं ना वो जहन के अंदर और हाथों से निकलते हैं, और जो चीज़ क्रिएट करनी होती है, जो जहन में होती है, वो सामने सफ़े पर लेकर आना या स्क्रीन पर लेकर आना, ये एक महारत होती है। और ये सारी ज़िंदगी इंसान सीखता रहता है और हर पहलू से सीखता रहता है। तो मैं ये समझता हूँ कि जो बहुत सारे लोग इस फील्ड को भी ज्वाइन करना चाहते हैं वो करें, सीखें। आपको टूल्स स्टडी से मिल जाएंगे, आप यूट्यूब पे जाएं, आपको टूल्स सीखने की महारत मिल जाएगी। कोई उस्ताद मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, कोई आपको कोर्स मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन उसके बाद, उस कोर्स को करने के बाद आपने जब डिटेल से सीखना है तो फिर लगन, मेहनत और तवज्जो के साथ अगर आप काम करेंगे तो तब सीखेंगे। एक बट साहब मेरे साथ बैठे हुए हैं इस वक्त, और ऐसे कई बट साहब आपकी ज़िंदगी में, आपकी सराउंडिंग्स में होंगे। वो जो बट साहब के साथ बचपन में हुआ कि इनको जो लोगों से जो एक फीडबैक मिलता था नेगेटिव किस्म का, वो आपके स्पार्क को रोक देती हैं, आपकी जो क्रिएटिविटी होती है उसको जंग लगा देती हैं। इर्द गिर्द नज़र रखें, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस दुनिया में कुछ ना कुछ करने के लिए सलाहियत रखते हुए कुछ करना चाहते हैं, कुछ करके दिखाना चाहते हैं। उन पर कदगन ना लगाएं, उनकी सलाहियतों को जंग ना लगने दें, तो इंशाअल्लाह खूबसूरत दुनिया आप लोगों के लिए क्रिएट करेंगे और लोग आपके लिए क्रिएट करेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।